Hello everyone and welcome to NewMumLife. इस वीडियो में हम बात करेंगे colicaid drops के uses की, उसके कितनी डोजेज देनी चाहिए, उसके कुछ Side effects तो नहीं है और उससे रिलेटेड सभी क्वेश्चंस की। तो आइए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें और इस वीडियो को लाइक और share करना ना भूलें। अगर आपको लगता है कि आपका बच्चा 3 घंटे से ज़्यादा एक दिन में रो रहा है या बच्चे को गैस पास हो रही है या उसकी स्लीप इर्रेगुलर हो रही है कि वो उसी टाइम पर नहीं सो रहा या स्लीप इंटरप्ट हो रही है कि वो बार बार अपनी नींद में जागता है, या फिर आपका बच्चा अपने नीज को अपनी टमी की तरफ मोड़ रहा है और अपनी बैक को आगे की तरफ कर रहा है, तो इसका मतलब बच्चे को कॉलिक की प्रॉब्लम है। बच्चों में कॉलिक का मेन रीज़न उनका इमेच्योर डाइजेस्टिव सिस्टम रहता है, जिसकी वजह से खाना अच्छे से ब्रेक नहीं होता, डाइजेस्ट नहीं होता और गैस और पेन की प्रॉब्लम रहती है। उनका इसोफेगल स्फिंक्टर भी पूरी तरह से मैच्योर नहीं हुआ होता, जिसकी वजह से पेट का एसिड मुंह की तरफ को वापस आता है। कई बार बच्चों में लैक्टोज की एलर्जी भी पाई जाती है और यही कुछ मेन रीजंस होते हैं बच्चों में कॉलिक के। बच्चों में कॉलिक की प्रॉब्लम बहुत कॉमन है और colicaid एक बहुत ही असरदार सोल्यूशन माना जाता है। colicaid से बच्चों में इंडाइजेशन, हिकअप्स, गैस और उससे जुड़ी पेन को आराम से ठीक किया जा सकता है। इसके साथ ही ये बच्चों में नोजिया, वॉमिटिंग, पेट का फूलना, पेट की मरोड़ें, इन सब में असरदायक रहता है। Colicaid में 3 मेन इंग्रेडिएंट्स हैं, साइमेथिकॉन, डिल ऑयल और fennel oil. Simethicone gas bubbles को ब्रेक करके गैस को आराम से पास होने में हेल्प करता है, जिससे गैस कम होती है। इसके साथ ही ये स्टमक पेन से और उससे जुड़े हुए डिस्कम्फर्ट से भी बच्चे को आराम देता है। डिल ऑयल और फेनल ऑयल इकट्ठा काम करते हैं पेट की मरोड़ों को ठीक करने के लिए। इसके साथ ही ये गैस्ट्रिक गतिशीलता को भी इम्प्रूव करते हैं, जिसकी वजह से खाना आराम से इंटेस्टाइन से पास होता है और डाइजेशन इम्प्रूव होती है। अब बात करते हैं कि colicaid की कितनी डोजेज एज के हिसाब से बच्चे को देनी चाहिए। 6 महीने से छोटे बच्चों को 5 to 10 drops Colicaid की दिन में 4 बार दी जा सकती हैं। 6 to 12 months के बच्चों को 10 to 20 drops आप दिन में 4 बार दे सकते हैं। 1 साल से बड़े बच्चों को 20 से 25 ड्रॉप्स दिन में 4 बार दिए जाने चाहिए। Colicaid drops को हमेशा रूम टेम्परेचर पे स्टोर करना है। इसको कभी भी फ्रीजर या रेफ्रिजरेटर में नहीं रखना है। इसको डायरेक्ट सनलाइट, मॉइस्चर और हीट से भी प्रोटेक्ट करके रखिए और खोलने के बाद आफ्टर 1 मंथ इसको डिस्कार्ड कीजिए।
Colicaid drops के कोई साइड इफेक्ट्स नहीं देखे जाते हैं। साइमेथिकॉन के कोई भी साइड इफेक्ट्स नहीं होते, लेकिन फिर भी अगर आपको बच्चे में कोई भी symptom related to diarrhoea, rash, itching या swelling, nausea, vomiting, skin rashes या सांस लेने में तकलीफ लगे तो इमीडिएटली अपने डॉक्टर से बात कीजिए। बात करते हैं colicaid से जुड़े सभी टाइप के क्वेश्चंस की। क्या हम बच्चे को colicaid रोज दे सकते हैं? लंबा यूज इस ड्रॉप्स का जनरली रिकमेंडेड नहीं होता है बच्चे के लिए, लेकिन फिर भी आप पहले डॉक्टर की सलाह लीजिए। बच्चे को colicaid कैसे दें? तो आप इसको मेजरिंग ड्रॉपर से ही दीजिए जो colicaid drops के साथ आता है। बड़ी धीरे से चीक के अंदर के हिस्से पर दीजिए ताकि स्पिट और चोक करने का रिस्क मिनिमम रहे। आप इसकी डोज को 30 ml normal पानी या फॉर्मूला में भी मिक्स करके इमीडिएटली दे सकते हैं। लेकिन याद रखिए, यूज करने से पहले बॉटल को शेक जरूर कीजिए। स्पून से मेडिसिन अपने छोटे बच्चे को ना दें और रिकमेंडेड डोजेज से ज्यादा डोज ना पिलाएं। क्या किया जाना चाहिए अगर डोज मिस हो गई है? आप उस डोज को दे सकते हैं जब आपको याद आए, लेकिन अगर नेक्स्ट डोज का टाइम हो चुका है तो पिछली डोज को स्किप कीजिए और नेक्स्ट डोज को उसके अपने टाइम पर दीजिए। कभी भी डबल डोज नहीं करनी है। क्या किया जाना चाहिए अगर ओवरडोज हो जाए? तो अपने डॉक्टर को इमीडिएटली कंसल्ट करना है। क्या colicaid न्यूबॉर्न्स के लिए सेफ है? यस, colicaid का जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है साइमेथिकॉन, वो न्यूबॉर्न्स के लिए बिल्कुल सेफ माना जाता है। क्या colicaid खरीदने के लिए डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन जरूरी है? नहीं, colicaid को आप बिना डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन से ले सकते हैं। क्या colicaid और ग्राइप वाटर सेम है? नहीं, colicaid में एक्टिव इंग्रेडिएंट्स हैं साइमेथिकॉन, फेनल ऑयल और डिल ऑयल, जबकि ग्राइप वाटर बना है 3.6% alcohol, dill oil, sodium bicarbonate, sugar और वाटर से। लेकिन दोनों ही सॉल्यूशंस कॉलिक को रिलीव करने में हेल्प करते हैं। Colicaid कितनी जल्दी इफेक्ट दिखाना शुरू करती है? तो इस ड्रॉप्स का इफेक्ट आपको डोजेज के 30 मिनट्स के अंदर दिख जाएगा। सो we hope इस वीडियो में आपको अपने colicaid से जुड़े सभी टाइप के क्वेश्चंस का आंसर मिल गया होगा। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर कर लें और इस वीडियो को लाइक और share करना ना भूलें। तो अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।